दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने भी kgmu के लिए GNM का फॉर्म अप्लाई किया है तो मैं इस वीडियो में kgmu की जो कट ऑफ है वो बताने वाला हूँ, क्या जाती है और हॉस्टल मिलता है नहीं मिलता है और आपकी जो फीस है वो कितनी पड़ने वाली है। तो फीस तो आपकी पड़ेगी, लेकिन कितनी पड़ेगी वो भी मैं इस वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो लास्ट तक देखते रहना, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। और मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन अपडेट आएगा वो telegram channel पे आपको ज़रूर मिल जाएगा, इसलिए आप लोग telegram channel ज्वाइन जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो kgmu की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है school of nursing Gandhi memorial and associated hospital kgmu Lucknow. तो ये नाम पढ़कर आपको घबराना नहीं है कि ये क्या लिखा हुआ है, क्योंकि kgmu जो कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज है, वो Gandhi memorial and associated hospital के नाम से ही यहाँ का पूरा का पूरा हॉस्पिटल चल, चलता है। जो भी आप लोग पर्चा बनवाओगे, जो भी आप लोग इलाज करवाओगे, ट्रीटमेंट कराओगे, जो भी कुछ होगा वो Gandhi memorial and associated hospital के नाम से ही चलता है, ठीक है। तो सारी चीज़ें इसी नाम से चलती हैं, इसलिए यहाँ पर ये नाम दिया गया है। और school of nursing, nursing college मतलब जहाँ पर बीएससी नर्सिंग की पढ़ाई होती है, एमएससी नर्सिंग की पढ़ाई होती है, वहीं पर जीएनएम की भी पढ़ाई होती है। तो एक नर्सिंग कॉलेज है जो कि kgmu का ही है, ऐसा मत समझना कि वो अलग है, ठीक है। तो वो जो कि गायनी के पास में है, गायनी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पर जीएनएम की, बीएससी नर्सिंग की, एमएससी नर्सिंग की सभी की क्लासेस चलती हैं, वहीं पर जीएनएम वालों को भी पढ़ाया जाएगा। तो कट ऑफ की बात कर लेते हैं, तो जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी सभी की मैं बात करता हूं। तो अगर जनरल में बात करें तो 84 आपका एवरेज अगर है, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों को काउंट करके एवरेज आपका 84 आ रहा है, तो आप समझ लेना कि हाँ किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज आपको मिल सकता है। ओबीसी की बात करें तो 83% आपका होना चाहिए kgmu मिलने के लिए, ठीक है। तो ये कट ऑफ हो सकता है कि नीचे भी जाए ऊपर जाए, लास्ट ईयर फिलहाल इतने पे मिला था। और एससी की बात करें तो 81 होना चाहिए। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 79 तक या फिर 80% अगर काउंट करने पे टेंथ और ट्वेल्थ हो रहा है तो ईडब्ल्यूएस में मिल सकता है। तो इतनी कट ऑफ है दोस्तों किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज की जीएनएम कोर्स के लिए। और यहाँ पर एएनएम का कोर्स नहीं है, मैं पहले ही बता दूँ, जो लोग ये सोचते हैं यहाँ पर एएनएम का भी कोर्स है, तो एएनएम का कोर्स नहीं है। नर्सिंग में सिर्फ यहाँ पर बीएससी नर्सिंग, एमएससी नर्सिंग और जीएनएम ये कोर्स यहाँ पर चलाए जाते हैं, इन्हीं कोर्स में एडमिशन होता है। तो फिलहाल बीएससी नर्सिंग में तो एडमिशन हो चुका है, जीएनएम का है तो वो अभी मेरिट लिस्ट आने वाली है। मेरिट लिस्ट मैं बता दूँ 16-17 तक आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी, तो इतना वेट कीजिए। और जो कट ऑफ बताइए इतनी तक है तो आप लोग सेफ्टी जोन में हैं, आपको मिल सकता है। और ये कट ऑफ नीचे भी जाएगी, जिन्होंने एएनएम कर रखा होगा पहले से, एएनएम कोर्स कर रखा होगा, उनका नंबर अगर कम भी होगा तभी kgmu मिल सकता है। और बॉयज़ की बात करें तो उनके भी नंबर अगर कम होंगे गर्ल्स की तुलना में तो उनको मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर सिक्सटी कितनी सेवेंटी सेवन यहाँ पर टोटल सीट है 77, लेकिन जो एडमिशन लास्ट ईयर हुआ था वो करीब 60 से समथिंग थोड़ा बहुत ऊपर हुआ था, जिनमें से बॉयज़ की संख्या जो थी वो मात्र 6-7 ही थी, इससे भी कमी थी, मतलब सारी की सारी गर्ल्स का ही एडमिशन हुआ था। अभी मात्र 2-3 ही बच्चे ऐसे हैं जो बॉयज़ हैं जो अभी पढ़ रहे हैं, बाकी का सारी की सारी गर्ल्स हैं जो जीएनएम का कोर्स कर रही हैं।
फिलहाल मैं भी डेली उनसे आए दिन मिलता रहता हूँ, क्योंकि मेरी भी पोस्टिंग उन्हीं के साथ लगती है। तो अब बात कर लेते हैं फ़ीस की, कि कितनी आपकी फ़ीस पड़ने वाली है। तो जो कोर्स की फ़ीस है वो पूरी की पूरी जीरो है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर दोनों की, आपको कोई फ़ीस नहीं देना है। अब फ़ीस क्या पड़ेगी चलिए मैं बता देता हूँ। तो आप लोगों को पाँच हज़ार ये समझ लीजिए कि आपको एक साल में देना है, जो कि आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस होगी। अब रजिस्ट्रेशन फ़ीस क्या होगी, आप सभी का रजिस्ट्रेशन होगा जो कि यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी से होगा। आपका जो फाइनल एग्जाम होगा वो यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी कराएगी। आप एक तरीके से समझ लीजिए, आप जिस स्कूल में पढ़ते थे उस स्कूल का एग्ज़ाम यूपी बोर्ड कराता था, ठीक है, यूपी बोर्ड की तरफ से होता था। उसी तरीके से आप kgmu से पढ़ेंगे तो खुद kgmu आपका एग्ज़ाम नहीं कराएगा, बल्कि यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी आपका एग्ज़ाम कराएगी, क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन वहीं से होता है। तो आपकी जो फीस पड़ेगी वो पाँच हज़ार आप मान लीजिए आपको एक साल में एक बार देना है। हॉस्टल की फ़ीस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर हॉस्टल आपको नहीं मिलता, मैं पहले ही बता दूँ। अभी जो बच्चे पढ़ रहे हैं जीएनएम के, उन्हें किसी को भी हॉस्टल नहीं मिला है, तो हो सकता है कि आगे भी ना मिले। अगर मिलता मिलेगा भी तो जो बच्चे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, अभी फर्स्ट ईयर में हैं, उन लोगों का फाइनल एग्जाम नहीं हुआ है, अभी कोई डेट भी नहीं आई है कि उनका फाइनल एग्जाम कब होगा। अगर मिलेगा भी तो सबसे पहले उन लोगों को, बाद में आपको, लेकिन अभी तक उन्हें भी नहीं मिला है और ना ही चांसेज हैं कि उन्हें हॉस्टल मिले। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो फीस आपको एक साल में पाँच हज़ार देना है, हॉस्टल मिलता नहीं, कट ऑफ मैंने बता ही दी है, मेरिट लिस्ट आपकी सोलह सत्रह अगस्त तक आप लोग वेट कीजिए, आएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और स्कॉलरशिप की भी बात कर लेते हैं कि स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई भी होना स्टार्ट हो चुका है, आप लोगों का एडमिशन हो जाएगा तो आप लोग स्कॉलरशिप भी अप्लाई कर सकते हो और आप लोगों को स्कॉलरशिप भी मिलेगी। तो फिलहाल हो आई होप कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करना और मेरा telegram channel आप लोग ज्वाइन जरूर कर लेना, ग्रुप भी है, ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, जो भी डाउट होंगे वहाँ पर भी डिस्कशन आप कर सकते हो। डायरेक्ट आप हमसे पर्सनल मैसेज करना चाहते हो तो टेलीग्राम पर भी कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।